अपने शांदार प्रदर्शन से सबका दिल जीत लेने वाली भारतिय महला क्रिकेट टीम की स्टार ओल राउंडर हर्मन प्रीत कौर आज हर देश वासी को अपना फैन बना चुकी है टीम इंडिया को फाइनल तक पहुँचाने में हर्मन प्रीत ने सबसे महत्वपून भूमी का निभाई थी लेकिन अब हर्मन प्रीत कौर को लेकर निराशा जना खबर सामने आई है हर्मन प्रीत कंधे की चोड के कारण एंग्लैंड में होने वाली महला सूपर लीग से बाहर हो सकती है सरे स्टार्स की खिलाडी हर्मन प्रीत का पिशले सब्ता एमाराई हुआ था जुसके बाद डॉक्टर उन्हें उनके बायकंधे में हलके फ्रैक्चर की जानकारी दी है उन्हें करीब एक महीने तक आराम करने की सलाह दी गई है जुसके बाद उन्हें रिहेबिलिटेशन प्रक्रिया से गुजरना होगा हर्मन प्रीत ने कहा कि विश्वकप के आकरी चरण में उनकी फिटनेस पूरी तरह ठीक नहीं थी लेकिन वो खेलती रही महला विग बैश लीग में भी उन्होंने सिडिनी थंडर्स के लिए काफी अच्छा प्रदर्शन किया लेकिन वो फिलहाल खेलने की स्थती में नहीं है आपको बता दें कि इंगलैंड में पिशले महीने खत्म हुए महला विश्वकप में हर्मन प्रीत भारत की दूसरी सबसे जादा रन बनाने वाली महिला बल्लेबास थी जिन्होंने अपनी नाबाद 171 रन की पारी से टीम को छे बार की चैंपियन आस्ट्रेलिया के खिलाफ सेमी फाइनल में जीत दिलाई थी उन्होंने फाइनल में भी अर्द श्रतक जमाया लेकिन टीम इंगलैंड से विश्वकप खिताब गमा बैठी थी टूर्नमेंट की दौरान हर्मन प्रीत को काफी चोटे लगी थी एनमेफ नीउस की रिपोर्ट